हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ में स्प्रिंग रोल बनाने की रेसिपी, जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मज़े की होती है। बहुत आसान तरीके से मैं आपको इसे बनाना बताऊंगी। कोई भी ओकेजन हो, पार्टी शादी हो या फिर कहीं भी गेट टुगेदर हो रहा हो, स्टार्टर में स्प्रिंग रोल हमें नज़र आ ही जाता है। तो वैसे ही स्प्रिंग रोल घर पे आप कितनी आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं, वही रेसिपी मैं आपको दे रही हूँ। एक बार ज़रूर ट्राई करें। चले कैसे बनाना है सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें लेनी है कढ़ाई, जिसमें हमें लेना है दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। ऑयल जब गर्म हो जाती है तो इसमें एक टीस्पून लहसुन अदरक की पेस्ट डालिएगा और इसे आधे से एक मिनट के लिए फ्राई कर लीजिएगा। जैसे ही लहसुन अदरक भुन जाता है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको लेना है ढाई सौ ग्राम चिकन। तो क्योंकि मैं यहाँ पे चिकन स्प्रिंग रोल बना रही हूँ, इसके लिए मैंने यहाँ पे बोनलेस चिकन लिया है, जिसको मैंने डाइसेस में काट कर लिया है। अभी मैं चिकन को ना अदरक लहसुन के साथ में आधे से एक मिनट तक फ्राई कर लूँगी, जिससे इसके जूसेस निकलने लगेंगे और बहुत अच्छा ये भुनकर तैयार हो जाएगा। तो जब ये मिल गया है तो इसमें हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालनी है, तो वन टीस्पून नमक लगेगा यहाँ पे। साथ ही यहाँ पे आपको हरी मिर्च का क्रश किया हुआ पेस्ट डालना है एक टेबल स्पून। तकरीबन मैंने चार पांच हरी मिर्चों को ना ग्राइंड कर कर इसका इस तरह का दरदरा सा पेस्ट तैयार कर लिया है और इसे डाल दिया है। डालकर अभी अच्छे से मिला लीजिए और जैसा कि आप देख सकते हैं चिकन के मॉइस्चर निकलने लगे हैं क्योंकि नमक डाल दिया हमने। तो अब इसमें इसी टाइम हमें पानी डाल देना है, तकरीबन एक से डेढ़ कप पानी लगता है। और पानी डालकर ना लिड लगाकर इसे हमें गला लेना है, कुक कर लेना है। आप चाहे तो इसे प्रेशर कुकर में भी कर लें, प्रेशर कुकर में गलाएंगे तो पानी कम लगेगा और बस तीन चार विसल में ये हो जाएगा। यहाँ पे पैन में कर रही हूँ मैं, तो इसका मॉइस्चर ख़त्म होने तक हमें इसे बिल्कुल अच्छे से कुक कर लेना है। तो तकरीबन आपको सात आठ मिनट लग जाते हैं। यहाँ पे देखिए कलर चेंज हो गया है और ये चिकन बहुत अच्छे से गल गया है, प्लस ड्राई हो गया, सारा पानी खुश्क हो गया है और इस तरह का ये बॉयल हो गया है। इसमें फ्लेवर है हरी मिर्चों का और लहसुन अदरक का, जो कि बहुत अच्छा लगता है। तो अब जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए ना तो इसे ग्राइंडर जार में डालें और इसको पल्स कर कर एक दो बार ग्राइंड कर लें, जिससे ये दरदरा हो जाए। साथ ही हमें पैन लेना है जिसमें हमें फिर से दो टेबल स्पून तेल लगेगा और तेल जब अच्छी सी गर्म हो जाती है तो इसमें आपको एक छोटी सी प्याज डालनी है। प्याज बहुत ज़्यादा अगर बड़ी है तो हाफ़ ले लीजिएगा प्याज, क्योंकि थोड़ा ही चाहिए हमें। बारीक कटी हुई प्याज को डालकर आधे मिनट के लिए फ्राई किया और उसके बाद में गाजर डाला है ग्रेट किया हुआ, और गाजर मैंने आधा कप लिया है। गाजर को ग्रेट करते के साथ ही दो बार चला दिया और उसके बाद मैं इसमें बंद गोभी डाल रही हूँ एक कप। मैंने बिल्कुल बारीक बारीक ग्रेटर से ग्रेट कर कर यहाँ पे कैबेज लिया है। साथ ही मैं इसमें हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल रही हूँ। एक से दो मिनट तक इन सब्जियों को सौते कर लूँगी। सब्जियों को इस तरह से हल्का सा फ्राई कर लेने से ना इसका क्रंच बरकरार रहता है और अच्छा फ्लेवर आ जाता है। अब इसमें पल्स कर कर ग्राइंड किया हुआ यानी कि श्रेड किया हुआ चिकन डाल देना है, बोनलेस जो हमने बना कर रखा था। और वो सारा डालने के बाद में फिर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ मैं और डाल कर इसे बिल्कुल अच्छे से मिलाकर मिक्स कर दूँगी। और अब देखिए ये बिल्कुल ड्राई हो चला है, फ्लेम हाई करी हुई है मैंने। हाई फ्लेम पे मैं अच्छे से मिला रही हूँ जिससे सब्जियों का मॉइस्चर नहीं निकले और चिकन के साथ में ये अच्छा सा मिल जाए और फ्लेवर आ जाए। अब इसमें हमें चिकन मसाला पाउडर डालना है वन टेबल स्पून। इसी के साथ इसमें हमें काली मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून डालना है। साथ ही इसमें हाफ टी स्पून नमक डालें क्योंकि पहले नमक डाला था चिकन में।
क्वार्टर टी स्पून मैं मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ जो कि थोड़ी तीखी है। ऑरिगेनो मैंने एक टीस्पून डाली है। सोया सॉस इसमें हमें एक टीस्पून डालना होगा। इसी के साथ मैं इसमें टमाटो केचप ऐड करूँगी वन टेबल स्पून और अब इसमें हमें डालना है शेजवान सॉस या कोई भी रेड चिली सॉस या हॉट सॉस हाफ़ टी स्पून। अब ये सारी चीज़ें डाल करना इसे फिर से अच्छे से मिला लीजिए, जिससे इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाए। और जैसे ही आप इन मसालों को डालेंगे फ्रेंड्स, आपकी जो स्टफिंग है ना, बिल्कुल वैसे ही स्मेल करने लगेगी, खुशबू आने लगेगी, जैसा आप बाहर खाते हैं शादी पार्टी में। बिल्कुल अमेजिंग सा ये स्टफिंग बनता है और आप जब बनाएँगे तो डिट्टो आपको वैसे ही टेस्ट मिलेगा जैसा बाहर खाते हैं। स्टफिंग रेडी हो गई है, इसे बनाकर साइड पर कर लेते हैं, ठंडा कर लेते हैं। और अब हमें लेना है एक कप मैदा और अब इसमें हमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालना है, साथ ही इसमें हाफ़ टी स्पून या थोड़ा सा नमक डालिएगा और नमक डालने के बाद में इसको बिल्कुल अच्छे से मिलाकर मिक्स कर दीजिएगा। अभी यहाँ पे जब ये अच्छे से मिल जाती है तो मिलाने के बाद में हमें इसमें थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालना है और पानी डालकर इसका बिल्कुल सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेना है। तो डो बनाना बहुत ही आसान है, सिंपल नमक डालकर इसे हमें गूँथ लेना है और हल्का सा तेल डालना है और बस डालकर इसे बिल्कुल अच्छे से गूँथ लीजिएगा। पानी थोड़ा हिसाब से डालिएगा, रुक रुक कर डालिएगा जिससे ये ढीला नहीं हो और बहुत अच्छा सॉफ्ट बने। तो जब डो बन गई है हमारी, मैंने इसे बहुत अच्छे से गूँथ लिया है। उसके बाद में ना मैं इसकी लोइयाँ बना लेती हूँ। तो यहाँ पे बिल्कुल हमें पूरी जितनी लोइयाँ बना लेनी है फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने सारी लोई बनाकर रेडी कर लिया है और अभी हमें एक लोई लेनी है और अब इसे हमें बेल लेना है। बस हल्का सा दो बार बेलन घुमाना है जिससे थोड़ी फ्लैट हो जाती है। और अब इसके ऊपर हमें क्या करना है कि कुकिंग ऑयल लगा देना है, क्योंकि हम डबल शीट्स निकालने वाले हैं एक बार में, इसीलिए मैं दो दो का पेयर बनाकर यहाँ पे शीट्स निकालूंगी फ्रेंड्स, जिससे बहुत ही ईजिली बनता है और शीट्स बहुत ही पतली पतली बनती है, जिससे इवेंचुअली हमारे स्प्रिंग रोल ना है crispy बनेगी। बहुत ज़्यादा crispy क्रंची स्प्रिंग रोल बनानी है तो आप इसी तरह से शीट्स प्रिपेयर कर लीजिएगा, वो भी घर पे बिना मेहनत के। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, दो लोइयों को मैंने जोड़ दिया है, बीच में हमने बहुत अच्छे से ऑयल लगा दिया है और अब इसे हमें सूखा फ्लावर लगाकर बेल लेना है और बस बहुत ही आसानी से ये बेल कर बड़ी हो जाती है। आप इसको जितना पतला चाहे उतना बड़ा बना सकते हैं, पतला और बड़ा रखिएगा, यही इसकी शर्त है। यहाँ पे देखिए शीट्स हमारी बिलकर तैयार हो गई है और बिल्कुल पतला और बड़ा मैंने बेलने की कोशिश करी है फ्रेंड्स, जितना हो पा रहा है, जितनी बड़ी लोई थी उतना ये बढ़ेगा। अभी यहाँ पे देखिए जब बिल्कुल पतली थिन चपाती बन गई है तो अभी इधर हमें तवा गरम कर लेना है और गर्मा गर्म तवे पे हमें हमारी शीट्स को डाल देना है। और अब 20-30 सेकंड बाद में इसकी साइड चेंज करनी है और ये देखिए साइड चेंज करने के बाद में ही हल्का हल्का ब्लिस्टर्स मार्क्स इसके ऊपर आने लगेगा और ये बहुत अच्छे से गोल्डन कलर का होकर सिकने लगेगा। और जैसे जैसे ये फूलता जाएगा ना फ्रेंड्स, लेयर्स इनकी ओपन होती जाएंगी, ये देखें इस तरह से। तो आप स्पैचुला की मदद से थोड़ा सा हाथ लगाकर इसे इस तरह से ओपन कर लीजिएगा, जिससे एक चपाती से दो शीट्स बन जाएगी। बहुत ही नरम मुलायम लचीला सा शीट बनकर तैयार हुआ है। तो इसी तरह से आपको ना कैसरोल में इसे बंद कर कर रख लेना है, वरना ये थोड़ा कड़क हो जाता है। तो इस तरह से मैंने सारी शीट्स को बनाकर रख लिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं बिल्कुल पतली पतली थिन शीट्स रेडी हो गई है, मार्केट से भी अच्छी।
तो अब हमें एक शीट लेनी है, इसको बोर्ड पे डाल लेना है और जिस तरफ़ ब्लिस्टर्स मार्क्स आए थे ना, उसको थोड़ा अंदर रखना है, ऊपर रखना है और उसी में हमें स्टफिंग डालनी है और जो प्लेन साइड रहेगी वो पीछे रहेगी, यानी कि ऊपर से दिखेगा हमें। और अब इसके एंड पे ना हमें मैदे में पानी डालकर घोल बना लेना है, वही पेस्ट को अप्लाई करना है इसके एंड्स पे, जिससे पूरा ये स्टिक हो जाएगा और कहीं पर से भी स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगी और हमारा स्प्रिंग रोल बहुत अच्छा फोल्ड हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, मैंने डालने के बाद में स्टफिंग को दो साइड से फोल्ड करा है, एक साइड से ऊपर से फिर से दबाया और फिर इसे इवेंचुअली रोल करती जा रही हूँ और एंड में जो सील कर देना है हमें इसी फ्लावर पेस्ट से और बहुत अच्छे से सील होकर हमारा बढ़िया शेप का स्प्रिंग रोल बन जाता है। एक और मैं आपको बनाना बताती हूँ फ्रेंड्स, देखिए आप जब स्टफिंग रखेंगे ना तो इसको ज़्यादा बीच में नहीं, हल्का सा किनारे साइड पे रखना है और अच्छे से लंबा कर लेना है। फिर साइड्स पे आपको ये फ्लावर पेस्ट अप्लाई कर लेना है और फ्लावर पेस्ट बस दो चम्मच मैदे और दो तीन चम्मच पानी घोल कर बना लीजिएगा। बहुत ही ईजिली ये पेस्ट बन जाता है और इसको चिपकाने में बहुत हेल्प होता है। तो अब यहाँ पे इसे बिल्कुल अच्छे से फोल्ड कर देना और ये लीजिए बन गया स्प्रिंग रोल। तो बस इसी तरह से आपको सारे स्प्रिंग रोल बना लेने हैं। थिन शीट्स बनाने की वजह से जो स्प्रिंग रोल है ना, बहुत अच्छा बनता है, शेप बहुत अच्छा आता है। तो देख सकते हैं आप कितने इवन शेप के हमारे सारे स्प्रिंग रोल बनकर तैयार हो गए हैं और लग ही नहीं रहा कि इसे हमने घर पे बनाया है। तो अब हमें इसे फ्राई करना है। आप चाहें ना फ्रेंड्स तो इसे बनाकर जिपलॉक बैग में डालकर फ्रिज में भी रख सकते हैं, यानी कि मेक एंड फ्रीज़ कर सकते हैं। तो इधर हमें शैलो फ्राई करने के लिए ऑयल गर्म करना है और जितना पैन में आ रहा है एक बार में डाल देना है। तो एक बार में मैंने यहाँ पे चार पाँच डाल दिया है, डालकर मैं इसको सिकने दे रही हूँ और जैसे जैसे ये सिकता जाएगा वैसे वैसे फ्लोट करता जाएगा और साइड इसकी फ्लिप होती जाएँगी और बहुत अच्छा सा गोल्डन सा कलर आता जाएगा। तो हल्का हल्का स्पैचुला लगा दें और इसको बहुत अच्छे से फ्लिप कर कर गोल्डन होने तक फ्राई कर लें। इस तरह से ये फ्राई होती है, गोल्डन भी होती है और क्रिस्पी भी होती है। तो बहुत ही अच्छे से फ्राई होंगी फ्रेंड्स। बस आपको इस बात का ख्याल रखना है कि तेल का जो टेम्परेचर है वो अच्छा सा गर्म होना चाहिए। अगर मीडियम हॉट में डालेंगे ना तो ये तेल एब्जॉर्ब कर लेगा और क्रिस्पी फ्राई नहीं होगा और आपका जो एक्चुअल स्प्रिंग रोल है ना बाज़ार जैसा नहीं बन पाएगा। तो तेल को अच्छे से गर्म कर लेने के बाद में इसे अच्छे से फ्राई कीजिएगा और बहुत ही बढ़िया सा स्प्रिंग रोल आपका बन जाएगा। देखिए हमारा कितना खस्ता करारा सा स्प्रिंग रोल बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हमें सेकेंड बैच में सारे को फ्राई कर लेना है और सभी को फ्राई कर कर इसी तरह से रेडी कर लेना है। तो देखा फ्रेंड्स आपने हमारा गर्मा गर्म चिकन स्प्रिंग रोल बनकर तैयार हो गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, धमाकेदार बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। इसकी स्टफिंग बहुत ही ख़ास है, बहुत ही स्पेशल है। तो एक बार आप इस स्टफिंग के साथ में ये स्प्रिंग रोल बनाकर देखिएगा फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और हर बार आप घर में ही स्प्रिंग रोल बनाना चाहेंगे। जब आपके यहाँ भी मेहमान आएँगे, दावत देंगे आप, तो अगर आपको स्टार्टर में कुछ सर्व करना होगा तो आप इसी स्प्रिंग रोल को ट्राई करना चाहेंगे। ये इतनी एक्चुअल परफेक्ट बनकर तैयार होती है। तो एक बार आप भी स्प्रिंग रोल को ट्राई करें। मेरे कहने पर रेसिपी फॉलो करें फ्रेंड्स, डिट्टो फॉलो कीजिएगा ना, स्टेप बाय स्टेप अगर फॉलो करेंगे तो बिल्कुल ऐसे ही परफेक्ट स्प्रिंग रोल आपके भी बनेंगे। उम्मीद है एक बार ट्राई करेंगे आप और मुझे बताएँगे कैसी बनी, अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसी के साथ मैं आपको इसको कट कर कर दिखाती हूँ फ्रेंड, जैसे हमें कट कर कर सर्व होता है तो इसी तरह से बस आपको इसको ना स्लैंट कट कर लेना है। और ये देखें स्टफिंग बिल्कुल भरी हुई है और बहुत ही चटपटा टेस्टी सा स्टफिंग है।
एक बार ज़रूर बनाएँ आप इस स्प्रिंग रोल को, आपको बेहद ही पसंद आएगा। जब कभी भी आपको कोई शाम के टाइम में स्नैक या स्टार्टर खाने का दिल कर रहा है ना, आप इसे ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही झटपट बनती है, ज़्यादा मेहनत नहीं है और अपने हिसाब से आप इसमें सब्जियों को ऐड कर सकते हैं और इसे बना सकते हैं। मैंने बिल्कुल सिंपल रखा है इसे और बहुत ही चटपटा मज़ेदार सा बना है। एक बार ज़रूर बनाएं आप भी, आपको भी पता चलेगा कितना अच्छा है। रेसिपी अच्छी लग रही है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं ऐसी ही धमाकेदार ज़बरदस्त नई रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.